नमस्कार दोस्तों, लेट से स्टाडी जीयस में आप सबका स्वागत है, दोस्तों करेंट अफेर्स की सिंखला में हम लोग अक्टूबर माहा के करेंट अफेर्स को देख रहे हैं, दोस्तों आज 12 अक्टूबर है और 12 अक्टूबर के नेशनल, इंटरनेशनल एवं इस वीड संबंधित करेंगे, दोस्तों NHRC, जो है Human Right Commission, मानो के अधिकारों से संबंधित मामलों की संग्यान में लेता है, और उसे उसी इतनी आय दिलाता है, दोस्तों इसकी स्थापना 12 अक्टूबर मानो अधिकार संदक्षन अधिनियम 1993 के तहत किया गया था, दोस्तों वीडियो अ लाइन्स इंडेस्ट्री लिमिटेड के सहाय कंपणी RNESL ने हाल ही में चीन की सरकारी स्वामित वाली सौर उर्जा कंपणी REC सोलर होल्डिंग का 100% हंसेदारी खर दिली है, दोस्तों RNESL ने यह हिसेदारी 7171 मिलियन में खर दी है, अगला क्वशन है दोस्तों कि केंद्री नागरिक उड़ैन मंत्री जोतिराद माधोराव सिंध्या ने भारत के महरास्ट में ग्रीन फिल्ड सिंधु दुर्गावाई अड़े का उधगाटन किया है, दोस्तों छेत्री संपर्ग योजना उड़ान यानि उड़े देश के आमनागरी के तहक महरास्ट में ग्रीन फि अगला कोशन है दोस्तों, राजस्थान के 20 वर्षिय आदिती महस्वरी को एक दिन के लिए भारत की ब्रिटिस उचायुत निक्ति किया गया है, दोस्तों महिला ससप्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए इसी तरह के उत्राखंड में एक दिन के लिए मुख्यमंत्री के र अगला कोशन है दोस्तों कि COVID-19 जोखिम के बज़ा से भारत बर्मिंगहम कोमनवेल्थ गेम से होकी परतियोगिता से बाहर हो गया है, दोस्तों युनाइटेट किंग्टेम द्वारा भारती नागरिकों के प्रती COVID-19 क्वारांटाइन में भेद भावपून निती के बज़ा से भारत ने टीट फोर टैट के तहट बर्मिंगहम कोमनवेल्थ गेम के होकी परतियोगिता से बाहर होने का निड़लिया है, अगला कोशन है दोस्तों, फिंटेक कमपनी भारत पे ने पोस्ट पे के लौंच के साथ बाई नाव पे लेटर सेड़ी में परवेस्ट की घुश का दूसरा संसकरण बंगाल की खाड़ी में 12 अक्टूबर से 15 अक्टूबर के बीच में आयजित होगा, दोस्तों बहुत पक्षिय मालावार अभ्यास का या 25 संसकरण है, जिसमें क्वाड यानि भारत, अमेरिका, अस्ट्रिया और जपान की नौ सेना भाग लेती है, इसमे भारत के आयेनेस रण बीजे, आयेनेस सत्पुडा, पी एटाई, जोकी लंबी दूरी की समुद्र गस्ती बीमान है, जिसको हम लोगोंने अमेरिका से खरदा है, वो भी इसमें भाग लिया, दोस्तों इस बहुत पक्षिय मालावार अभ्यास का पहला चरण 26 से 29 अगस्त को फिलिपिन सागर में हुआ था, अगला कोशन है दोस्तों कि हाल ही में सी डोट दिल्ली में क्वांटम संचार प्रयोकसाला का उदधाटन किया गया है, इसका दोस्तों उदेशी है, भारती संचार नेटवर के जरुतों को पुरा करने के लिए दूर संचार प्रदोगी की का इसका मुख्याले नई दिल्ली में है और इसकी अस्थापना दोस्तों 1984 में की गई थी, अगला कोशन है प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी जी द्वारा 13 अक्टूबर को प्रधान मंतरी गती सक्ती योजना को लॉंच किया जाएगा दोस्तों यह योजना की घोसरा जो है स्वतल तत्ता दिवस के औसर पर की गई थी, यह योजना जो है राश्ची बुनियादी धाचा के लिए एक मास्टर प्लान के रूप में कार करेगा और साथ ही अर्थ विवस्था को एकी किर्थ मार्क परदान करने में सहायता करेगा कोविड-19 पर अंकुष लगाने के लिए मिशन 100 दिन की शुरुवात की गई है, तो मिशन 100 दिन का संबंद की से है, तो कोविड-19 पर अंकुष लगाने के लिए, अगला कोशन है दोस्तों, हाल ही में फिक्की ने भारत के जीडिपी 9.1 परतिसत रहने का अनुमान लगाया है, तो 9.1 परतिसत का अनुमान किसने लगाया है भारत की जीडिपी का फिक्की ने, अगला कोशन है दोस्तों, कि दक्षिड मधे रेलवे पर पहली बार दो लोंग हॉल माल गाड़ी त्रिसूल और गरुण का सफलता पुर्वक संचालन किया गया है, दोस्तों, लोंग हॉ कि तीन माल गाड़िया सामिल है, अगला कोशन है दोस्तों, कि IISF जुनियर निसाने बाजी भी सुकप जो की पेरु के लीमा में हो रहा है, भारत में, भारत ने कुल इसमें 32 नहीं दोस्तों, इसमें रिभाइज किया गया है, गलती हुआ था टाइली में, 42 हो गया है, जिस जिसमें 117 मेडल में से भारत ने 43 मेडल जीता है, जिसमें 49 गोल्ड मेडल में से दोस्तों, 17 गोल्ड मेडल भारत जीतकर प्रत्थमस्थान पर है, शिर्षस्थान पर है, अगला कोशन है दोस्तों, US-India, US-India Business Council द्वारा Global Leadership Award 2021, सीव नाडर और मलिका स्रिनवासन को दिया अगला कोशन है दोस्तों, कि हाल ही में टैक्सी वोट सुरू करने वाला दुनिया का पहला Air Base Operator, Air Asia India हो गया है, अगला कोशन है, पिछले कुछ दिनों से भारत के ताप विदूत सेंत्र कोईले की भारी कमी का सामना कर रहा है, यह कोईला जो भारत में पाय जाने वाले अध जो है, कारण, इसका में कारण है, भारी-बारी से खादानों के ट्रेक में पानी भर गया, इससे पहले दोस्तों, कोईले की भारी की कमी हो गई है, दोस्तों, वीडियो अच्छा लगता है, तो लाइक सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकोन बटन दबा दे, ताकि मेरे दोरा डाली गई कोई भी सुचना आपको असानी से मिलता रहे, दोस्तों, वीडियो अच्छा नहीं लगता है, तो अनलाइक का बटन भी दबा दे, साथ में कॉमेंट मक्स भी अपनी राय जरूर दे, ताकि अगली वीडि 12 से 15 दिसंबर को दरभांगा संस्कृत विश्विद्याले में आयुजित होगा, अगला कोशन है दोस्तों, बिहार के नवादा जी लेगे, क्रिसी विज्ञान केंद्र को सर्वसेष्ट क्रिसी विज्ञान केंद्र सम्मान से सम्मानित किया गया, अगला कोशन है दोस्तों, कि पटना ट्रैफिक पुलिस ने ट्रैफिक नियम तोड़ने पर आंसिक ट्रेनिंग के बाद ही गाड़ी की कखजात देने की बाद कई है यानि अगर कोई ट्रैफिक का नियम तोड़ता है तो अब उसे पढ़ना पड़ेगा जो भी ट्रैफिक का रूल है उसके बाद ही उसके गाड़ी के लाइसेंस को दोबारा उसको दिया जाएगा अगला कोशन है दोस्तो इंडिया इसकील 2021 के तहत छेत्री प्रतियोगिता की मेजबानी बिहार करेगा दोस्तो इसके तहत जो है नौ राजियो बिहार, जहारखंड, उरिशा, अंडमा, निकवार, बंगाल, मिघाले, मिजुरम और त्रिपुरा राजि भाग लेगे जिसके 300 प्रतिभागी इसमें सम्मिलित होंगे, यह दोस्तो 20 अक्टूबर से 30 अक्टूबर तक चलेगा जिस 20 अक्टूबर को इसका उधगाटन पटना ग्यान भौन में बिहार के मुख मंतरी नितिस हुमार जी के द्वारा किया जाएगा यह इसका समापन दोस्तो 23 अक्टूबर को बापू सबागार में किया जाएगा दोस्तो बिहार से टोटल 44 प्रतिभागी इसमें सामील हो रहे हैं और 19 कौसल में वो सामील होंगे अगला कोशन है दोस्तो अगला कोशन है कि 15 अक्टूबर से बालमी की टाइगर रिजर्ब जो की पश्मी चमपारण में है बालमी की टाइगर रिजर्ब को आम लोगों के लिए खोल दिये जाएगा अगला कोशन है दोस्तो कि पटना के ज्यान भौन में पांचवी इंडिया इंटरनेशनल मेगा ट्रेड फेर का सुभारम उद्धोग मंत्री सहनवाज हुसेन के द्वारा की जाएगे दोस्तो आज यहीं रहने देते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन